Hindi Madhyam Ki Pathshala में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम NCERT के कक्षा 10वीं के गणित के अध्याय 10 वृत्त की सभी प्रमेयों को सिद्ध करेंगे। प्रमेय 10.1। प्रमेय 10.1 क्या कहती है दोस्तों? वृत्त के किसी बिंदु पर स्पर्श रेखा स्पर्श बिंदु से जाने वाली त्रिज्या पर लंब होती है। इस प्रमेय को समझ लेते हैं हम। ठीक है, हमें एक ओ केंद्र वाला वृत्त दिया गया है इस प्रमेय में, ठीक है, और एक बिंदु P दिया गया है, ठीक है, जिससे एक स्पर्श रेखा XY जाती है। ठीक है, तो ये एक XY स्पर्श रेखा है जो बिंदु P पर वृत्त को प्रतिच्छेद करती है। ठीक है, तो हमें सिद्ध क्या करना है? हमें सिद्ध करना है कि जो OP है, OP क्या होगा? त्रिज्या होगा, वो XY पर लंब है। ठीक है, यानी कि OP XY पर लंब है। ठीक है, अब इसको समझ लीजिए। वृत्त के किसी बिंदु पर स्पर्श रेखा, ठीक है, तो स्पर्श रेखा वृत्त के एक ही बिंदु पर प्रतिच्छेद करती है, तो वो बिंदु है यहाँ पर P। स्पर्श बिंदु से जाने वाली त्रिज्या पर लंब होती है। स्पर्श बिंदु कौन सा है? P है यहाँ पर, तो उससे जाने वाली त्रिज्या कौन सी होगी? OP। ठीक है, तो ये प्रमेय कह रही है कि स्पर्श बिंदु से जाने वाली त्रिज्या यानी कि OP पर स्पर्श रेखा जो है यानी कि XY लंब होती है, यानी कि OP XY पर लंब है, यानी कि OP लंब है XY पर। ये हमें दर्शाना है प्रमेय 10.1 में। ठीक है दोस्तों, तो आइए दोस्तों प्रमेय को हम सिद्ध कर लेते हैं। तो प्रमेय को सिद्ध करने के लिए पहले कुछ रचना करनी पड़ेगी, वो हम कर लेते हैं। क्या रचना करनी पड़ेगी? स्पर्श रेखा XY पर P के अतिरिक्त एक बिंदु Q लीजिए। P तो है ही स्पर्श रेखा पर हमारा बिंदु, स्पर्श बिंदु, ठीक है, उसके अलावा XY पर एक और बिंदु ले लेते हैं, बिंदु Q। ठीक है, फिर OQ को मिलाइए, वृत्त के केंद्र O को और जो बिंदु हमने Q लिया है उसको हमने मिला दिया। अब आ जाते हैं उपपत्ति पर। अब हम प्रमेय को सिद्ध करेंगे। तो दोस्तों हम जानते हैं कि स्पर्श रेखा वह रेखा है जो वृत्त को केवल एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करती है और उस बिंदु को हम कहते हैं स्पर्श बिंदु। इसके बारे में दोस्तों हम अध्याय 10 के परिचय के वीडियो में पढ़ चुके हैं। ठीक है, यदि आपने हमारे अध्याय 10 के परिचय का वीडियो नहीं देखा है तो उसे अवश्य देखें। तो ये जो स्पर्श रेखा है XY, ये वृत्त को सिर्फ एक ही बिंदु पर प्रतिच्छेद करेगी, ठीक है, एक ही बिंदु पर काटेगी। ठीक है, इसका मतलब क्या हुआ? अर्थात स्पर्श बिंदु के अलावा स्पर्श रेखा के सभी बिंदु वृत्त के बाहर होते हैं। ठीक है, क्योंकि वृत्त स्पर्श रेखा जो है वृत्त को सिर्फ एक ही बिंदु पर प्रतिच्छेद करती है। ठीक है, उस बिंदु के अलावा जितने भी बिंदु होंगे स्पर्श रेखा पर वो जो है वृत्त के बाहर ही होंगे। ठीक है, तो वही लिखा है हमने यहाँ पर, अर्थात स्पर्श बिंदु के अलावा स्पर्श रेखा के सभी बिंदु वृत्त के बाहर होते हैं। तो इसका मतलब जो Q बिंदु है वो वृत्त के बाहर होगा। ठीक है, अर्थात बिंदु Q वृत्त के बाहर होगा।
ठीक है। और अगर बिंदु Q वृत्त के बाहर होगा तो OQ जो है त्रिज्या OP से बड़ा होगा, ठीक है। OQ की जो लंबाई है वो त्रिज्या OP से बड़ी होगी। क्यों? क्योंकि वृत्त के बाहर जितने भी बिंदु होते हैं, ठीक है, वो त्रिज्या से ज़्यादा दूरी पर होते हैं, ठीक है, क्योंकि त्रिज्या वो दूरी है जो वृत्त पर जितने बिंदु होते हैं वो केंद्र से दूरी कहलाती है। पर वृत्त के बाहर जितने भी बिंदु होंगे उसकी केंद्र से दूरी त्रिज्या से दूरी से ज़्यादा होगी। तो हमने कह दिया कि OQ जो है त्रिज्या OP से बड़ी होगी, क्योंकि जो Q बिंदु है वो वृत्त के बाहर है, ठीक है। तो हम लिख सकते हैं कि OQ बड़ा होगा OP से। तो OQ बड़ा है OP से। यह बिंदु P के अतिरिक्त स्पर्श रेखा XY के प्रत्येक बिंदु के लिए सत्य है, ठीक है। मतलब कि Q बिंदु अगर P के अतिरिक्त कहीं पर भी है, ठीक है, P पर, पर होगा तो OP बराबर OP हो जाएगा, ठीक है ना। तो XY के प्रत्येक बिंदु के लिए ये चीज सत्य है, OQ बड़ा होगा OP से, OQ greater than OP, ठीक है, सिवाय बिंदु P के। बिंदु P पर क्या होगा, ये दोनों बराबर होंगे, ठीक है, OQ और OP बराबर होंगे क्योंकि Q बिंदु और P बिंदु संपाती हो जाएंगे, ठीक है। अतः OP जो है बिंदु O से XY के अन्य बिंदुओं की न्यूनतम दूरी है। अगर हम XY पर बिंदु O से दूरी देखें, ठीक है, तो न्यूनतम दूरी कौन सी आएगी, OP आएगी, ठीक है, क्योंकि OP जो है वो दूरी है वृत्त की त्रिज्या के बराबर, ठीक है। और वृत्त की त्रिज्या के अलावा XY पर जितने भी बिंदु हैं बिंदु P के अलावा वो सब वृत्त के बाहर हैं, तो वो दूरी ज़्यादा होगी OP से। तो हम कह सकते हैं कि OP जो दूरी है वो बिंदु O से XY के अन्य बिंदुओं की न्यूनतम दूरी है, ठीक है। कोई भी बिंदु ले लें XY पर, वो दूरी O से वो दूरी जो है OP से ज़्यादा ही आएगी। और दोस्तों हम जानते हैं, हम पिछली कक्षाओं में पढ़ चुके हैं कि किसी बिंदु से एक रेखा के अन्य बिंदुओं की जो न्यूनतम दूरी होती है उस रेखा पर लंब होती है, ठीक है। जैसे कि अगर हम बात करें XY की, ठीक है, O से जो भी न्यूनतम दूरी होगी XY पर, तो वो O से XY पर लंब होगा, ठीक है। तो यहाँ हमने उसको ऐसे ही लिख दिया, किसी बिंदु O से एक रेखा XY के अन्य बिंदुओं की न्यूनतम दूरी जो है OP है न्यूनतम दूरी, उस रेखा पर लंब होगी, ठीक है। तो XY पर जो भी न्यूनतम दूरी होगी O से, वही XY पर O से लंब होगा। तो XY से O से न्यूनतम दूरी क्या आ गई थी हमारी, OP आ गई थी, ठीक है, OP न्यूनतम दूरी आ गई थी, ठीक है, यहाँ हमने दिखाया था, ठीक है। तो इसका मतलब XY से XY पर O से जो लंब डाला जाएगा वो क्या होगा, OP होगा, क्योंकि OP ही जो है XY पर O से न्यूनतम दूरी है। तो हम कह सकते हैं कि OP जो है लंब होगा XY पर, ठीक है। तो यहाँ हम दर्शा देंगे कि OP जो है लंब होगा XY पर। और इस प्रमेय में हमें यही सिद्ध करना था कि वृत्त के किसी बिंदु पर स्पर्श रेखा, ठीक है, वृत्त का एक बिंदु है P, इस पर जो स्पर्श रेखा है स्पर्श बिंदु से जाने वाली त्रिज्या पर लंब होता है। स्पर्श बिंदु से जाने वाली त्रिज्या कौन सी है, OP है, ठीक है। तो XY और OP एक दूसरे पर लंब होंगे और यही हमने सिद्ध कर दिया, OP लंब है XY पर। तो हम कह सकते हैं इति सिद्धम।
प्रमेय 10.2, प्रमेय 10.2 में दोस्तों हमें सिद्ध करना है बाह्य बिंदु से वृत्त पर खींची गई स्पर्श रेखाओं की लंबाइयां बराबर होती हैं। ठीक है दोस्तों, हम जानते हैं कि बाह्य बिंदु से वृत्त पर दो स्पर्श रेखा खींची जा सकती हैं किसी भी एक बाह्य बिंदु से। ठीक है, तो दोस्तों हमें एक ओ केंद्र वाला वृत्त दिया है, वो बना लिया हमने। ठीक है, फिर वृत्त के बाहर एक बिंदु पी लिया। ठीक है, एक बिंदु पी लिया। अब इससे इस वृत्त पर दो स्पर्श रेखाएं खींची जा सकेंगी, वो कौन कौन सी हैं, पी क्यू और पी आर। ठीक है, तो ये हमें दिया गया है प्रमेय में। हमें सिद्ध क्या करना है, हमें सिद्ध करना है कि ये दोनों स्पर्श रेखाएं पी क्यू और पी आर बराबर लंबाई की हैं, इनकी लंबाइयां बराबर हैं, यानी कि पी क्यू बराबर है पी आर के, पी क्यू और पी आर की लंबाई बराबर है, ये हमें इस प्रमेय में सिद्ध करना है। आइए दोस्तों इस प्रमेय को हल कर लेते हैं, सिद्ध कर लेते हैं। तो इस प्रमेय को सिद्ध करने के लिए पहले हमें कुछ रचना करनी पड़ेगी। क्या होगी वो रचना? ओ पी, ओ क्यू और ओ आर को मिलाइए। तो वृत्त का केंद्र ओ और बिंदु पी को मिला देते हैं, ओ पी को, फिर ओ और क्यू को मिला देते हैं, फिर ओ और आर को मिला देते हैं। ठीक है, तो ये तो हो गई हमारी रचना। अब आ जाते हैं हम उपपत्ति पर। दोस्तों कोण क्यू और कोण आर समकोण है, कोण क्यू ये वाला कोण क्यू, ठीक है, ये समकोण है, और कोण आर ये समकोण है। कैसे आप बता सकते हैं? दोस्तों प्रमेय 10.1 के वीडियो में हमने सिद्ध किया था कि वृत्त के किसी बिंदु पर स्पर्श रेखा स्पर्श बिंदु से जाने वाली त्रिज्या पर लंब होती है। तो यहाँ पर देखिए पी क्यू जो है वो स्पर्श रेखा है, ठीक है, क्यू स्पर्श बिंदु है, और क्यू स्पर्श बिंदु से जाने वाली त्रिज्या कौन सी है, ओ क्यू है। ठीक है, तो इसका मतलब ओ क्यू और पी क्यू लंब होंगे, यानी कि कोण क्यू समकोण होगा। उसी प्रकार देखिए पी आर जो है वो स्पर्श रेखा है, आर स्पर्श बिंदु है, और स्पर्श बिंदु आर से जाने वाली त्रिज्या कौन सी होगी, ओ आर। ठीक है, यानी कि ओ आर और पी आर लंब होंगे, यानी कि कोण आर 90 डिग्री का होगा। ठीक है, इसका मतलब है कोण क्यू और कोण आर समकोण होंगे, 90 डिग्री के होंगे। ठीक है, अब आ जाते हैं हम समकोण त्रिभुज ओ क्यू पी और समकोण त्रिभुज ओ आर पी में। दोस्तों इस प्रमेय को सिद्ध करने के दो तरीके हैं। ठीक है, तो अभी हम पहला तरीका समझ लेते हैं, फिर दूसरा तरीका समझ लेंगे। आप अपने परीक्षा में किसी भी एक तरीके से प्रमेय को सिद्ध करके आ सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ तक, जहाँ तक ऊपर तक हमने लिखा है, यहाँ पर कोण क्यू और कोण आर समकोण है और उसका कारण बताया हमने प्रमेय 10.1। यहाँ तक दोनों विधियां सेम है, ठीक है, एक जैसी हैं, बस आगे थोड़ा सा भिन्न है। तो पहले हम पहली विधि को समझ लेते हैं, फिर दूसरी विधि को समझ लेंगे। आप किसी भी एक विधि से करके आ सकते हैं। तो समकोण त्रिभुज ओ क्यू पी, ठीक है, ये ऊपर वाला लाल वाला त्रिभुज समकोण त्रिभुज ओ क्यू पी और दूसरा समकोण त्रिभुज ओ आर पी, ये वाला, ठीक है, नीले रंग से दिखाया है। इसमें हम देख लेते हैं कोण क्यू और कोण आर बराबर है, कोण क्यू और कोण आर बराबर है, क्यों? क्योंकि दोनों समकोण हैं, ऊपर हमने दर्शाया था दोनों समकोण है, दोनों 90 डिग्री के होंगे।
ओपी बराबर ओपी, ओपी तो ओपी के बराबर ही होगी क्योंकि ये उभयनिष्ठ भुजा है, ठीक है। और OQ बराबर OR, OQ और OR बराबर होंगे आपस में, क्यों? क्योंकि ये एक ही वृत्त की त्रिज्याएं हैं, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, कोण Q बराबर कोण R, दोनों समकोण हैं, ठीक है। तो ये हो गया राइट एंगल के लिए हमने R लिख दिया, ठीक है। RHS आपको पता होगा, सर्वांग समता का नियम, RHS नियम, ठीक है, तो R लिख दिया। फिर OP क्या है, 90 डिग्री के कोण की सम्मुख भुजा है दोनों त्रिभुजों में, यानी कि कर्ण है, यानी कि अंग्रेजी में हाइपोटेनियस कहते हैं इसको, तो H लिख दिया हमने। और OQ और OR क्या है, अन्य भुजाएं हैं, ठीक है, कर्ण के अलावा, हाइपोटेनियस के अलावा, तो S लिख दिया साइड के लिए। तो RHS नियम से ये दोनों त्रिभुज क्या हो जाएंगे, सर्वांगसम हो जाएंगे। क्रम क्या होगा, क्रम बहुत महत्वपूर्ण होता है। क्रम होगा, देखो जो भी इनका समकोण है, 90 डिग्री का कोण है, उसका वो अक्षर पहले लिख लिया दोनों में, तो पहले में लिख दिया Q, दूसरे में लिख दिया R, ठीक है। फिर जो भी हाइपोटेनियस होता है, ठीक है, हाइपोटेनियस को लिख देंगे, पर एक ही क्रम में लिखेंगे। अगर OP है तो OP दोनों तरफ OP लिखेंगे, नहीं तो दोनों तरफ PO लिखते, ठीक है। तो दोनों तरफ हमने OP OP लिख दिया, तो हमारा आ गया त्रिभुज QOP सर्वांगसम है त्रिभुज ROP के, ठीक है, यानी कि ये दोनों त्रिभुज क्या है, सर्वांगसम है, ठीक है। अब ये दोनों त्रिभुज सर्वांगसम हैं तो इनके संगत भाग भी बराबर होंगे, यानी कि जो है संगत भुजाएं भी बराबर होंगी। तो दोस्तों हम कह सकते हैं, देखो तीसरा और पहला अक्षर ले लो बाईं और दाईं तरफ, तो बाईं तरफ लेंगे तीसरा अक्षर तो P और पहला तो Q, तो PQ बराबर किसके हो गए, दाईं तरफ के भी तीसरा और पहले अक्षर के, यानी कि P और R के। तो PQ बराबर आ गया PR से, किस नियम से, CPCT के नियम से। CPCT का नियम क्या कहता है दोस्तों, सर्वांगसम त्रिभुजों के संगत भाग बराबर होते हैं, यानी कि संगत भुजाएं भी बराबर होंगी। तो हमारा आ गया PQ बराबर PR, और इस प्रमेय में हमें यही सिद्ध करना था कि PQ और PR बराबर हैं, ठीक है। तो हम कह सकते हैं इति सिद्धम, ये हमने पहली विधि से सिद्ध कर दिया। अब आप चाहें तो दूसरी विधि को भी सीख सकते हैं वीडियो में आगे, ठीक है। आइए दोस्तों अब हम दूसरी विधि भी सीख लेते हैं। तो आपको जो भी विधि आसान लगे आप उस विधि से इस प्रमेय को सिद्ध करके बता देना अपनी परीक्षा में, ठीक है। तो दूसरी विधि में भी प्रमेय 10.1 तक जहां तक हमने लिखा था वहां तक तो वैसे की वैसे ही चलना है। आगे क्या होगा, इसमें समकोण त्रिभुज OQP में पाइथागोरस प्रमेय लगा देंगे। समकोण त्रिभुज OQ OQP कौन सा है, ये वाला लाल रंग से हमने दिखाया है, समकोण त्रिभुज OQP में, ठीक है। पाइथागोरस प्रमेय क्या कहती है दोस्तों, कर्ण का वर्ग बराबर आधार का वर्ग धन लंब का वर्ग, या कहते हैं कर्ण का वर्ग बराबर अन्य दो भुजाओं के वर्गों का योग। कर्ण क्या होता है दोस्तों, 90 डिग्री के कोण की सम्मुख भुजा। तो यहाँ पर कर्ण हो जाएगा हमारा दोस्तों OP, तो OP का वर्ग, ठीक है, तो OP का वर्ग बराबर अन्य दो भुजाओं के वर्गों का योग। अन्य दो भुजाएं कौन सी हैं, एक है PQ, तो PQ का वर्ग धन दूसरी भुजा कौन सी कर्ण के अलावा OQ, तो OQ का वर्ग। तो हमारा आ गया OP का वर्ग बराबर PQ का वर्ग धन OQ का वर्ग। इसे मान लेंगे समीकरण एक।
अब हमने दोस्तों एक समकोण त्रिभुज में तो पाइथागोरस प्रमेय लगा दी, तो दूसरा नाराज ना हो जाए इसलिए अब दूसरे समकोण त्रिभुज ओ आर पी, जिसे हमने नीले रंग से दिखाया है ओ आर पी, इसमें भी हम लगा देंगे पाइथागोरस प्रमेय। पाइथागोरस प्रमेय क्या कहती है, वही कर्ण का वर्ग बराबर आधार का वर्ग धन लंब का वर्ग, ठीक है, यही होता है हमारा। तो अब कर्ण क्या होगा, नब्बे डिग्री के कोण की सम्मुख भुजा यानी कि ओपी, ठीक है, तो ओपी का वर्ग बराबर आ जाएगा अन्य दो भुजाओं के वर्गों का योग, यानी कि ओपी, ओपी ये है हमारा, ओपी का वर्ग आ जाएगा हमारा कर्ण का वर्ग बराबर अन्य दो भुजाओं के वर्गों का योग, यानी कि पी आर का वर्ग धन ओ आर का वर्ग, ठीक है, तो वो लिख दिया हमने यहाँ पर। इसे मान लेंगे समीकरण दो। अब दोस्तों ध्यान दीजिए, समीकरण एक में बाईं तरफ है ओपी का वर्ग, समीकरण दो में भी बाईं तरफ है ओपी का वर्ग, तो हम कह सकते हैं समीकरण एक बराबर समीकरण दो। तो इन दोनों के बाईं तरफ आपस में बराबर है, तो इन दोनों समीकरणों के दाईं तरफ को आपस में बराबर लिख सकते हैं। तो हमने लिख दिया पी क्यू का वर्ग धन ओ क्यू का वर्ग बराबर पी आर का वर्ग धन ओ आर का वर्ग, समीकरण दो से, ठीक है। अब तो बहुत ही आसान है दोस्तों, पी क्यू का वर्ग धन ओ क्यू का वर्ग बराबर पी आर का वर्ग धन ओ आर का वर्ग है, ठीक है। यहाँ पर देखिए ध्यान दीजिए, जैसा कि हमने पहले भी देखा था पहली विधि में ओ क्यू बराबर ओ आर होगा, ओ क्यू और ओ आर बराबर होंगे, क्यों? क्योंकि ये एक ही वृत्त की त्रिज्याएं हैं। अगर ओ क्यू बराबर ओ आर होगा तो ओ क्यू के वर्ग की जगह हम लिख देंगे ओ आर का वर्ग। तो देखिए पी क्यू के वर्ग को वही लिख दिया हमने, पी क्यू का वर्ग, फिर धन का चिन्ह लगा दिया। ओ क्यू के वर्ग को क्या लिख दिया, ओ आर का वर्ग, क्योंकि ओ क्यू बराबर ओ आर है, बराबर में पी आर का वर्ग धन ओ आर का वर्ग, पी आर का वर्ग धन ओ आर का वर्ग। अब देखिए बाईं तरफ ओ आर का वर्ग है और दाईं तरफ भी ओ आर का वर्ग है, तो ये कट जाएगा, तो क्या बचेगा हमारा, पी क्यू का वर्ग बराबर पी आर का वर्ग, ठीक है। अब दोनों तरफ हम अंडर रूट ले लें, वर्गमूल ले लें, तो हमें क्या मिलेगा, पी क्यू बराबर पी आर। यही हमें सिद्ध करना था कि पी क्यू और पी आर बराबर लंबाई के हैं, तो हमने सिद्ध कर दिया कि पी क्यू बराबर पी आर, तो हम कह देंगे इति सिद्धम। तो ये दो विधियां हैं दोस्तों इस प्रमेय को सिद्ध करने की। आपको जो भी विधि आसान लगे आप उस विधि को परीक्षा में लिखकर आ सकते हैं।
उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें, इस वीडियो को शेयर करें और अपने सभी हिंदी माध्यम के दोस्तों को हमारे चैनल के बारे में और हमारे वीडियो के बारे में बताएं, ताकि हिंदी माध्यम के अधिक से अधिक छात्र हमारे चैनल और वीडियोस का अधिक से अधिक लाभ ले सकें। धन्यवाद दोस्तों।